साथियों, बिते वर्षों में देश के रेल इन्फरसक्चर को आधुनिक बनाने के लिए जितना काम हुआ है, वो वाकई अभुत्पुर्व हैं। आजादी के बाद हमारी जादात और उर्जा पहले से जो रोली व्यवस्ता थी उसको ठिक ठाक करने या सुधारने में ही लगी रही। उस दोरान नई सोच और नई टेकनलोजी पर फोकस कम ही रहा। यह एप्रोच बदली जानी बहुत जरूरी थी और इसलिए बीते सालों में देश में रेलवे के पूरे तंत्र में व्यापक बदलाव करने के लिए काम किया। यह काम सिर्फ बजेट बढ़ाना घटाना नई ट्रेनियों की गोश्णाय करना यहां तक सिमित नहीं रहा। यह परिवर्तन अनेक मोर्चों पर एक साथ हुआ है। अब जैसे केवडिया का रेल से कनेक करने वाले इस प्रोजेक का ही उदारण देखें तो इसके निर्मान में जैसे अभी वीडियो में बताया गया था मौसम ने कोरोना की मामारी ने अनेक प्रकार की बताया आई। लेकिन रिकॉर्ड समय में इसका काम पूरा किरा गया। और जिस नई निर्मान टेक्नालोजी के इस्तमाल अब रेल्वे कर रही है उसने इसमें भाप मदद की इस दोरान ट्रैक्स से लेकर पूरों के निर्मान तक नई टेकनीक पर फोकस किया गया। स्थानी अस्तर पर उपलब्द संसाधों का उपयोग किया गया। हमारे देश में पहले जो तौर तरीके चल रहे थे उसका एक उधारन ही मान लिजी है। पूर्वी और पस्चीमी डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर ने के एक बड़े सेक्षन का लोकारपन कुछी दिन पहले मुझे करने का मोका मिला। राश्ट के लिए बहुत जरूरी इस प्रोजेक्ट पर 2006 से लेकर 2014 तक यानि लगभग आट सालों में सिर्फ कागजों पर ही काम हुआ। 2014 तक एक किलोमेटर ट्रेक भी नहीं भी शाया था। अब अगले कुछ महिनों में कुल मिला करके ग्याना सो किलोमेटर का काम पूरा होने जा रहा है।